आप सभी का स्वागत है ज्ञान अरीना में। मैं हूं निशांत गुप्ता और डेप्थ इन स्विफ्ट में दोस्तों आज हम बात करेंगे टेक्स्ट व्यू की, ठीक है। टेक्स्ट व्यू के मॉडिफायर किस तरह से यूज़ होते हैं, किस तरह से हम इसकी डिज़ाइनिंग करते हैं, ठीक है। कम्प्लीटली हम टेक्स्ट के बारे में बात करेंगे, ठीक है। दैट मीन्स टेक्स्ट व्यू, इसको हम टेक्स्ट व्यू बोलते हैं, लेकिन जब यूज़ करते हैं तो एज अ टेक्स्ट हम यूज़ करते हैं, जैसे आप सिंटेक्स यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों स्टार्ट करने से पहले हम क्या करते हैं, इसको सबसे पहले किस में ले लेते हैं, कंटेनर में ले लेते हैं, ठीक है। कंटेनर में लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कमांड प्रेस करते हुए जैसे ही आप इस पर टैप करेंगे तो एक आपका ये पॉपअप आपको डायलॉग बॉक्स दिखाई दे रहा होगा, ये दिख रहा है। अब यहाँ लिख के आ रहा है, देखिए embedded in horizontal stack view, vertical stack view या लिस्ट। हमें क्या चाहिए दोस्तों, वर्टिकल स्टैक, ठीक है, जैसा कि आपका यहाँ पे आ गया ये। अब सबसे पहले दोस्तों हम इसका मॉडिफायर यूज़ करेंगे फॉन्ट का। फॉन्ट की बात करते हैं, ठीक है। फॉन्ट में जैसे मैंने लास्ट भी आपको बताया था कि आपका एक टाइटल होता है, अगर आप उसको एज अ टाइटल दे देंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, टाइटल की तरह आपका टेक्स्ट प्रेजेंट हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे लार्ज कर दूँगा तो लास्ट टाइटल आ जाएगा, ठीक है। जो टेक्स्ट का आपका रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा वो लास्ट टाइटल पे हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही दोस्तों आपके बहुत सारे इसमें होते हैं, ठीक है। एक होता है आपका कॉल आउट, हाँ कॉल आउट, ठीक है। कॉल आउट आपका क्या करता है दोस्तों, देखिए कॉल आउट आपका थोड़ा छोटा इसको कर देता है। तो कुछ इसके स्टैंडर्ड फॉन्ट दे रखे हैं दोस्तों, जो अगर आप यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, या फिर ठीक है कुछ इसमें दोस्तों आप हार्ड कोड भी अपने फॉन्ट डाल सकते हो। जैसे अगर आप डॉट सिस अगर लेते हो तो जैसे ही आपने डॉट सिस लिखा तो आप देख रहे होंगे सिस्टम के आपके ये फोर टाइप के आपके क्या आ रहे हैं दोस्तों, मॉडिफायर्स आ रहे हैं कि आप क्या क्या यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आपका स्टाइल, आपका जो है स्टाइल में क्या दे दोगे, टेक्स्ट स्टाइल दे दो, या आप सीधे साइज़ दे दो, या फॉन्ट स्टाइल डिज़ाइन दे दो, या साइज़ के साथ विड्थ भी दे दो और आप डिज़ाइन भी दे दो, ठीक है। लेकिन हम अभी यहाँ कहाँ फोकस, ये आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हो दोस्तों, जितना आप प्रैक्टिस करोगे आपको पता चलेगा। मैं हर एक यहाँ पे नहीं कर पाऊँगा, लेकिन हाँ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और कहाँ कहाँ कैसे कैसे यूज़ होना है वो टेक्स्ट के बारे में मैं आपको यहाँ पे सारी चीज़ें बताऊँगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात कर रहे थे साइज़ की, कस्टम साइज़ की। अगर लेट्स सी मैं यहाँ पे 40 दे देता हूँ तो देखिए यहाँ पे 40 हो गया। तो यहाँ पे आप कस्टम साइज़ भी अपना दे सकते हैं डॉट सिस्टम से, ठीक है, जो कि किसके अंदर यूज़ होता है दोस्तों, फॉन्ट मॉडिफायर के अंदर, ठीक है। तो फॉन्ट आपका हर एक के लिए यूज़, कहीं पे भी यूज़ हो जाएगा जहाँ पे भी फॉन्ट देना होगा मॉडिफायर, ठीक है। लेकिन अभी हम किसकी बात कर रहे हैं दोस्तों, टेक्स्ट की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने क्या लिया, फॉन्ट मॉडिफायर, ठीक है। अगर मैं चाहूँ तो दोस्तों यहाँ पे एक इसका आता है इटैलिक नाम से आता है मॉडिफायर, कि अगर आप इसको एज ए इटैलिक दे दोगे, ठीक है, तो आपका टेक्स्ट कैसा हो जाएगा दोस्तों, देखिए इटैलिक हो गया, ठीक है, जैसा आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। अगर आप चाहते हो कि इटैलिक के साथ साथ यहाँ पे आपका कटा हुआ भी आए, ठीक है, तो उसके लिए भी एक होता है स्ट्राइक समथिंग होता है, स्ट्राइक थ्रू, या स्ट्राइक थ्रू। ये क्या करेगा, देखिए सिंपल is that. कहाँ आप कोड करते थे कि एक व्यू बनाया, उस पर टेक्स्ट लिया, फिर एक एक काटते हुए व्यू बनाया, तो बहुत प्रॉब्लम होती है दोस्तों। यहाँ सिर्फ यूआई में सिंपल क्या लिखना है, डॉट स्ट्राइक थ्रू, ठीक है। ये सारा किससे आपका रिकनेक्टेड है, SwiftUI आपका यूआई किट से आपकी सारी चीज़ें आपको ये मिल रही है दोस्तों, ठीक है। चलिए अभी इसमें हम बात करते हैं दोस्तों फोरग्राउंड कलर की। फोरग्राउंड कलर आपका क्या करेगा, जो टेक्स्ट है टेक्स्ट का कलर चेंज कर देगा। जैसे अगर let's see मैं यहाँ पे कर देता हूँ वाइट, तो आप देख रहे होंगे टेक्स्ट का कलर क्या हो गया दोस्तों, वाइट। लेकिन दोस्तों अभी मुझे क्या चाहिए, यहाँ पे इसको दिखाना है तो मैं बैकग्राउंड कलर भी यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। बैकग्राउंड के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यूज़ करना पड़ता है कलर डॉट, ठीक है, और यहाँ ले लेते हैं ब्लैक, वाइट एंड ब्लैक, ठीक है। तो आप देख रहे होंगे दोस्तों ये आपका इस तरह से ये दिखाई दे रहा है टेक्स्ट। अब मैं चाहता हूँ दोस्तों यहाँ पे हर साइड से पैडिंग आ जाए, ठीक है, चलिए वो भी हम कर देते हैं। आपका एक आता है डॉट पैडिंग मॉडिफायर, ठीक है, जिससे देखिए कई सारी चीज़ें कर सकते हैं, साइज़ दे दीजिए, इंसेट दे दीजिए, या एज आप दे दीजिए, लेंथ दे दीजिए साथ में। लेकिन हम लेते हैं पैडिंग। अगर सिंपल आप पैडिंग करोगे तो ऑटोमेटिकली ये साइज़ ले लेगा स्टैंडर्ड, नहीं तो आप चाहो तो यहाँ पर टेन आप लिख दोगे तो उसके हिसाब से ये कर देगा दोस्तों। जितना आपको ज़रूरत है आप वो भी लिख सकते हो या स्टैंडर्ड भी यूज़ कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों इसमें क्या है, अगर मैं चाहूँ कि यहाँ से ये भी आपका फुल विद हो जाए, इधर से भी फुल विद हो जाए, ठीक है, तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ दोस्तों, उसके लिए मुझे इसके फ्रेम में चेंज करना पड़ेगा। तो फ्रेम में चेंज करने के लिए भी इसने हमें मॉडिफायर दिया है दोस्तों, ठीक है। तो फ्रेम नाम का हमारा है एक मॉडिफायर, ठीक है। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे ब्लैंक भी आपका है, इनिशियलाइज आप कर सकते हो एज अ ब्लैंक या वॉइड, ठीक है, या विद हाइट और अलाइनमेंट दे सकते हो, या आप मिन विद, आइडियल विद, ठीक है, अलाइन आप ये भी कर सकते हो। तो बहुत सारे हैं दोस्तों जो अगर आप यूज़ करना चाहो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे फ्रेम लेंगे और ये आपका आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ अभी आपका देखिए ब्लैंक आपका आ चुका है, ठीक है। कभी-कभी ये थोड़ा बिल्ड नहीं होता तो ये प्रॉब्लम कर देता है, कोई इशू नहीं है। हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ और आपको दिखाते हैं। जैसे ही मैंने ये फ्रेम आपका लिखा तो आप यहाँ देख रहे होंगे दोस्तों कि ये आपका मिन विद है, फ्लोट आपका किसमें, क्वेश्चन मार्क में। पहले मैं ये वाला ले लेता हूँ, तो ये आप ये देखिए क्या क्या है इसमें।
मिन विद आता है, मिनिमम विद कितनी रहेगी, आइडियल विद कितनी रखनी है, मैक्स विद आपको कितनी रखनी है, मिनिमम विद, फिर मिनिमम हाइट, फिर ideal height, max height, alignment. अब दोस्तों मैं क्या चाहता हूँ, मैं किसी एक को यूज़ करूँगा, लेकिन आपको हो गया यार सब फिर आपको फिल करने पर नहीं। आप देख रहे हैं यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लिखा हुआ है, that means ये क्या है दोस्तों आपकी ऑप्शनल, अगर आप चाहो तो लिखिए, नहीं चाहते हो तो मत लिखिए। इसमें दोस्तों मुझे क्या चाहिए, आपकी विद चाहिए, ठीक है, जो कि कौन सी होगी, मैक्स आपकी कितनी जाएगी, आपका यहाँ तक आ जाए और यहाँ से यहाँ तक आ जाए। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ से आपका ये हटा देते हैं, ठीक है, मैक्स विद मिल गई, और यहाँ से ये हटा देते हैं, तो ये आपकी मैक्स विद आ गई। मैक्स विद के लिए भी हम अगर चाहें तो कंप्लीट अगर आपको देना है तो आप डॉट आपका एक आता है इन्फिनिटी, यस, ये करता है आपका इन्फिनिटी कर देता है, लेकिन यहाँ से यहाँ तक आपको, लेकिन करो आपका यहाँ से यहाँ तक क्या आ जाएगा, विद कंप्लीट हो जाएगी। आपने विद कितनी दे दी दोस्तों, इन्फिनिटी। अगर आप हाइट मैक्स इन्फिनिटी देते हो तो आपकी मैक्स हाइट यहाँ पे इन्फिनिटी हो जाएगी, जैसा कि आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये चीज़ हमने कर दी। अब दोस्तों मैं थोड़ी सी चीज़ और आपको बताता हूँ कि जैसा कि आपको ये दिखाई दे रहा है बैकग्राउंड कलर, अगर बैकग्राउंड कलर को मैं यहाँ से हटा के फ्रेम से पहले कॉल कर देता हूँ तो देखिए क्या हुआ, ये छोटा हो गया। क्या मतलब हुआ कि यहाँ से यहाँ तक जो आपका ऑर्डर आ रहा था, ठीक है, ठीक, यहाँ पे आपका क्या हुआ, जितना इसका साइज़ था, जो आपकी पैडिंग थी नॉर्मल साइज़ टेक्स्ट के साथ ले रहा था, उतने में बैकग्राउंड कलर आ गया। लेकिन जो हमने फ्रेम आपका लिया इन्फिनिटी, that mean देखिए फ्रेम तो आपका कंप्लीट दिखाई दे रहा है, लेकिन वो बैकग्राउंड फील्ड नहीं हो रहा है। तो उसका रीज़न ये है कि आपका जो दोस्तों स्विफ्ट यूआई है उसमें मॉडिफायर की ऑर्डरिंग भी मैटर करती है। ये बात दोस्तों ध्यान से याद रखिएगा। कभी-कभी अगर आप प्रॉब्लम में आ जाओ कि यार मैंने पैडिंग दी, पैडिंग आ नहीं रही है, मैंने बैकग्राउंड कलर दिया वो दिखाई नहीं दे रहा, कंप्लीट क्यों नहीं हो रहा फ्रेम यहाँ पे, तो दोस्तों ऑर्डरिंग भी आप ध्यान में रखिएगा कि ऑर्डर आपको किस तरह से रखना है आपके मॉडिफायर्स का। अगर आपने ऑर्डर ऊपर नीचे कर दिया तो आपका व्यू क्या होगा दोस्तों, गड़बड़ा जाएगा, ठीक है। तो इन चीज़ों का आप ज़रूर ध्यान रखें, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको ये चीज़ करके दिखाई, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि कुछ आपके डेवलपर्स होते हैं या ट्विटर होते हैं, वो सिंपल आपको ऐसे करा देते हैं कि यार ऐसे ऐसे यूआई आपने बना लिया, बात ख़त्म। नहीं, यहाँ जितनी आप आर एन डी में आपको करवाऊँगा, जितनी चीज़ें बताऊँगा, ठीक है, वो मैक्स इनफ होंगी आपके स्विफ्ट यूआई सीखने के लिए, ठीक है। और बाकी आपकी प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है दोस्तों, और जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा आप क्या करोगे, अपने आप को इम्प्रूव करोगे स्विफ्ट यूआई में, ठीक है। मैं यहाँ पे केवल कॉन्सेप्ट सारे क्लियर करूँगा इस ट्यूटोरियल में, ठीक है। और अगर आपको प्रोग्रामिंग करनी है बाय प्रोजेक्ट तो अपने अगले ट्यूटोरियल में जा सकते हैं जो मैं चालू कर रखा है आपका, ठीक है, स्विफ्ट यूआई, जिस पर काफ़ी सारी मैं एप्लीकेशन बना रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, केवल डेप्थ इन स्विफ्ट, आपकी स्विफ्ट के सारी चीज़ों को दोस्तों आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। स्विफ्ट यूआई के जितनी भी आपके एलिमेंट्स हैं, कंटेनर्स हैं या आपके व्यूज़ हैं, हर चीज़ को, एनिमेशन हो गया, एनीथिंग।
सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको बताऊँगा, ठीक है। चलिए थोड़ा सा और दोस्तों इसमें इंटरेस्टिंग कर लेते हैं। हम चाहते हैं इसको यहाँ से हटा दो, ठीक है, आपने यहाँ से हटा दिया और एक टेक्स्ट व्यू और ले लेता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, जिसके अंदर मैं लिख देता हूँ निशांत गुप्ता। अब यहाँ आप देख रहे हो दोस्तों ये दोनों छोटे हो गए हैं। अब अगर वी स्टैक या कंटेनर की आप बात करते हो और आप चाहते हो कि पूरे कंटेनर में जितने भी आप टेक्स्ट व्यू यूज़ कर रहे हो उनका जो फॉन्ट साइज़ है वो सेम रहना चाहिए, मैं नहीं चाहता हर एक को एक एक करके देना, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों हम क्या कर सकते हैं, ये जो आपका वी स्टैक है, ठीक है, ये यहाँ पे एंड हो रहा है, तो यहाँ पे हम डॉट आपका क्या कर देंगे, फॉन्ट साइज़ कर देंगे, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हो, ठीक है। तो ये क्या करेगा, जैसा कि आपने देखा यहाँ पे जितने भी इसमें टेक्स्ट व्यू आप लेके आओगे उन सबका जो फॉन्ट साइज़ होगा वो 40 रहेगा बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है, क्योंकि आपने यहाँ पे मेंशन कर दिया है कि आपने किसी भी टेक्स्ट व्यू में नहीं लिया है। आप क्या चाहते हो जितने भी यहाँ पे टेक्स्ट व्यू आए हैं आपके उन सबका फॉन्ट साइज़ क्या हो, 40 हो। तो आप क्या करोगे, जो उसका कंटेनर है, ठीक है, उसका मॉडिफायर एज अ फॉन्ट आप लिखोगे और वहाँ पे डिफाइन कर दोगे, तो वो क्या करेगा, उस कंटेनर के जितने भी अंदर आपके व्यूज़ होंगे उन सबका आपका साइज़ क्या कर देगा वो दोस्तों, 40 कर देगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो दोस्तों इसमें आज टेक्स्ट में इतना ही, ठीक है, टेक्स्ट व्यू में आगे हम देखेंगे इमेज व्यू है और भी शेप है और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनका हम क्विक व्यू करेंगे। अभी इंट्रोडक्शन चल रहा है तो मैं सारी चीज़ों का क्विक व्यू कर रहा हूँ, ठीक है। बाद में जब मैं और अंदर चला चलता जाऊँगा, वीडियोस बनाता जाऊँगा, तो वहाँ पे इन चीज़ों को मैं डिटेल में भी डिस्कस करूँगा दोस्तों, चाहे वी स्टैक हो गया, एच स्टैक हो गया, या आपका जेड स्टैक हो गया, या टेक्स्ट व्यू हो गया, एनीथिंग, जो भी मैं चीज़ें अभी क्विक में आपको समझा रहा हूँ। ये क्विक है दोस्तों जो मैंने अभी आपको बताया, अभी इसको हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो अभी बस मैं आपको आइडिया देना चाहता था कि हाँ टेक्स्ट व्यू में हम ये ये चीज़ें कर सकते हैं, ये मॉडिफायर है, ठीक है, और कंटेनर को हम अगर साइज़ दे देते हैं तो वो आपका जितने भी उसके अंदर व्यूज़ होते हैं वो उनके साइज़ को क्या कर देगा दोस्तों, उतने ही साइज़ में कर देगा जो हमने डिफाइन कर रखा है, ठीक है। चलिए दोस्तों यहाँ पे इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में।